नमस्ते बच्चों, आनंद क्लासेस में आपका स्वागत है। मैं सुनीता मिश्रा आनंद क्लासेस में आपका स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा पहली विषय गणित। गणित विषय में आज हम नौ का परिचय तथा लेखन किस प्रकार किया जाता है, हम ये सीखेंगे। तो चलो बच्चों, हम देखते हैं। बच्चों, ये चित्र क्या है? आपको चित्र बताना है। ये चित्र कछुआ का चित्र है। कितने कछुआ है? चलो गिनो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। कितने हैं बच्चों? नौ। अब ये दो गोले में दूसरा चित्र देखो। ये चित्र क्या है? टोपी। जब आपको धूप लगती है तो आप लोग टोपी पहनते हो ना? हम्म चलो गिनो बेटा, कितनी टोपी है? सभी बच्चे मेरे साथ गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ टोपी है। अब यहाँ पर जगह खाली है। यहाँ पर आपको क्या करना है बच्चों? नौ मनके बनाना है। क्या बनाना है? नौ मनके बनाओ। तो यहाँ पर आप नौ मनके बनाइए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। तो आपको भी ऐसे ही बनाना है। और मनके बनाने के बाद आप उसको रंग दो ऐसे। जैसे ये मैं रंग रही हूँ ना, ऐसे सारे मनकों को रंग से रंगो। आपके पास रंग है ना बच्चों, मोम कलर, लाल, पीला, नीला, जो कलर आपको अच्छा लगता है, उस कलर से ये सारे मनकों को रंग दो। ये देखो, जब आप रंग दोगे ना तो आपका बहुत अच्छे लगेंगे मनके। अभी मेरे पास कलर नहीं है, इसलिए बच्चों मैं पेन से कर रही हूँ, लेकिन आपके पास तो रंग है, क्योंकि आप चित्रकला की पीरियड में रंग से भरते हो ना, तो आपको यहाँ पे रंग से करना है। ठीक है बच्चों, तो ये आपका होमवर्क है, आपको उसको नौ मन के बनाना है और उसमें रंग भरना है। अब आगे देखो, आठ और एक नौ, आठ में हम एक उंगली और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा नौ। चलो हम देखते हैं यहाँ पे नौ उंगली है कि नहीं है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। है ना नौ उंगली? बच्चों, आप लोग मेरे साथ बोल रहे हो ना, आपको भी बोलना है टीचर के साथ साथ। घड़ी में बज गए नौ, कुत्ता बोला भो भो। घड़ी में कितने बज गए हैं? नौ। और कुत्ता कैसे बोलता है? भो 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 बोलता है ना। हम्म चलो आगे देखते हैं भी हमें और क्या करना है। डोरी ऐसी रखो कि उसके अंदर नौ वस्तु आ जाए। हमें ये डोरी दिया गया है बच्चों, इस डोरी को हमें इस प्रकार रखना है कि उसके अंदर नौ वस्तु आ जाए। तो ये पहला बॉक्स है, इसमें क्या रखा हुआ है बच्चों? पेंसिल। चलो हम देखते हैं कितनी पेंसिल है। एक, आप लोग भी गिनो हाँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। तो इस डब्बे में कितनी पेंसिल है बच्चों? दस। हमारे दोनों हाथों में कितनी उंगली है? दस। तो अभी इसमें हमें क्या करना है बच्चों? इसमें से हमें नौ पेंसिल पर डोरी रखना है। कितनी पेंसिल के ऊपर हमें डोरी रखना है? नौ। हमें डोरी को ऐसे रखना है कि नौ पेंसिल डोरी के अंदर आ जाए। तो ये देखो बच्चों, ये डोरी बनी है। ये देखो, मैं फिर से आपको दिखा रही हूँ। ये डोरी मैंने बना दिया ये यहाँ से, ठीक है। तो ये हमारी डोरी हो गई। अब देखो डोरी के अंदर नौ पेंसिल है कि नहीं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। डोरी में हो गई ना नौ पेंसिल। तो बच्चों जैसे मैंने किया है ऐसे आपको करना है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है डोरी ऐसे रखो कि उसके अंदर नौ वस्तु आ जाए। तो हमने डोरी को ऐसे रख दिया है, उसके अंदर नौ पेंसिल आ गई है। अब हम दूसरा चित्र देखेंगे। ये आपका रबड़ है, आपसे गलती हो जाती है तो आप मिटाते हो ना। सबसे पहले हम देखेंगे रबड़ कितना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। कितना रबड़ है? ग्यारह। अब हमें करना क्या है? हमें डोरी को इस प्रकार रखना है कि उसके अंदर नौ रबर आ जाए। तो हम यहाँ से डोरी की शुरुआत करते हैं। ये पहले से डोरी बनी है, फिर भी मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ। ये देखो, जैसे ये डोरी मैं बना रही हूँ ना बच्चों, ऐसे ही आपको भी डोरी बनाना है सभी बच्चों को। तो ये हमारी डोरी बन गई, दिख रही है ना? अब चलो हम गिनते हैं कि डोरी में नौ रबर है कि नहीं है। ठीक है, तो मेरे साथ गिनोगे ना बच्चों? तो चलो शुरू हो जाओ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। हमसे कहा गया था कि नौ वस्तु पर डोरी रखो, तो हमने एकदम बराबर नौ वस्तु के ऊपर डोरी रख दी है, है ना? तो आप लोग भी ऐसे ही नौ वस्तु के ऊपर डोरी रखिए, ठीक है? अब चलो देखते हैं आगे हमें क्या करना है। ये देखो, ये बच्चा आप लोगों को बोल रहा है कि आओ हम लोग मिलकर नौ लिखेंगे। ये बच्चा देखो नौ लिख रहा है और आप लोगों को बुला रहा है कि सब लोग आ जाओ, हम लोग मिलकर नौ लिखेंगे। तो चलो बच्चों, हम इस बच्चे के साथ मिलकर नौ लिखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, ये सारे बिंदुओं को एक दूसरे से जोड़ देंगे। जब हम इन सारे बिंदुओं को एक दूसरे से जोड़ लेंगे तो नौ बन जाएगा। दिख रहा है ना? ये देखो, हम सभी बिंदुओं को एक दूसरे से जोड़ रहे हैं तो बन गया नौ। आठ में हम एक मिला देते हैं तो नौ हो जाता है। ये देखो, जैसे ये मैं कर रही हूँ ना बच्चों, आपको भी करना है ऐसे ही। ये देखो, ये हमारा नौ हो गया है। अब हमें नौ लिखना भी है। अब बहुत सारे बच्चे नौ लिखने में गलती करते हैं, तो मैं आपको बहुत आसान सा तरीका बताती हूँ नौ लिखने का। यहाँ पे देखो बच्चों, ऐसे सी लिखना सबको आता है, आप सी लिख के ऐसे कर दो, हो गया नौ। ठीक है, पहले आप ऐसे नौ लिखना सीखिए, फिर हम ऐसे, मैं ऐसे भी आपको सिखा दूंगी, लेकिन पहले आप इस प्रकार नौ लिखना सीखिए। ऐसे सी बना दो और इसको यहाँ से गोल कर दो, ये हो गया आपका नौ।
सी बना के ऐसे नौ गोल कर दो। सी बनाइए, ऐसे नौ गोल कर दीजिए। ठीक है? तो इस प्रकार आप नौ लिखना सीख जाओगे और धीरे धीरे एक दो पेज लिखते लिखते फिर आपको ऐसे आदत हो जाएगी नौ लिखने की। मेरे सारे बच्चे पहले ऐसे ही करते हैं, फिर धीरे धीरे इस प्रकार नौ लिखना सीख जाते हैं। तो बच्चों, आपका आज का होमवर्क क्या है मालूम है? जैसे मैंने ये नौ लिखा है ना, ऐसे नौ एक पेज पूरा भरकर आपको नौ लिखना है। क्या लिखना है? नौ। और एक और है होमवर्क, दो होमवर्क है बच्चों। जैसे ये चित्र बनाए ना, ऐसे आप कॉपी में चित्र बनाइए। अगर आपको पेंसिल और रबड़ बनाना नहीं आएगा तो उसके जगह पे आप ऐसे गोल भी बना सकते हो या ऐसे चौकोन भी बना सकते हो। अभी यहाँ पे कैसे कितनी पेंसिल थी? दस। तो आप दस गोला बनाइए, उसमें से नौ गोले को रस्सी से, नौ गोले को रस्सी के अंदर कर दीजिए, जैसे हमने पेंसिल किया है। तो एक ये होमवर्क हो गया है और एक पेज में आपको नौ लिखना है। ये हो गया आपका आज का होमवर्क। आज का होमवर्क क्या है? एक पेज में आपको नौ लिखना है और एक पेज में आपको दो चित्र बनाना है बॉक्स में, और उसमें से नौ वस्तुओं को डोरी से ढकना है, डोरी के अंदर नौ वस्तुओं को रखना है। तो ये हो गया आपका होमवर्क, घर का काम। ठीक है बच्चों? तो बच्चों, जो हमारी आज की पाठशाला है यहीं समाप्त होती है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। Thank you for watching. Bye bye.